हेमां, अगर आप gofiber connection लेना चाहते हैं या फिर जुआ फैबर का connection आपके पास है तो आपको सभी को पता है कि आपका एक landline number आपको मिलेगा लेगा लेकिन अगर आपके पास land phone नहीं है फिर भी आप landline number को use करके unlimited voice call कर सकते हैं या फिर video call भी कर सकते है लैद online number को यूज़ करके आप कैसे करेंगे यूज़ पहले तो अगर आपके पास android phone है तो उसमें आप उसका wifi को connect कर दीजिए अगर आईफोन है उसमें भी connect कर दीजिए उसके बाद आपका GPS याफी लोकेशन जो है उसको अन कर दीजिए उसके बाद चलिए आगे देखते हैं कि इसको कैसे आप यूज़ करेंगे मैं अभी आईफोन में आपको दिखाऊंगा android phone में भी आपको सेम यूज़ करना है क्या करना है आपको पेले android phone में play store में जाना है यह आईपोन है आईपोन में आप स्टोर में जाना है यह अपर search में जाए यह search किजिए जीओ 4g जीओ 4g voice जो option है उसको select किजिए यह पर देजिए फर्स्ट option में आ गया है जीओ 4g voice इसको select किजिए और download किजिए यह download install हो जाएगा उसके बाद आपको इसको open करना है सिंपल है एक registration process follow करना है आपका जो जो फाइवर जो connection दिया थे उसमें जो आप नंबर दिये थे फाइवरी नंबर उसमें एक OTP जाएगा OTP को यहां पर डालेंगे तो registration complete हो जाएगा और आपके पास वाइफाई या location service on होना चाहिए तो इसको open करने के बाद जो भी permission मांगेगा उसको आप allow कर दिजिए उसके बाद यह पर देखिए एक option आप आप सकता है connection error तो इसको only data ही मनना है तो आपका देखिए registration process चालो हो गया है OTP आएगा आपके mobile पे और यह पर देखिए फिर एक permission connection मंगा है contact number access करने के लिए तो इसको access कर दीचे हैं याप आप दीए भी किप कर सकते हैं आप आप इसको skip कर दीए और देखिए skip option दिया गया है यह देखिए उपर contact number मिलेगा और नीचे इसे dial pad मिल जाएगा यह आपर दीए video कर सकते है voice call पर सकते है contact number message सब देख सकते हैं य आपर सेटिंग में बहुत सारा ऑप्शन और उपर में सेटिंग में आपका नमबर दिख जाएगा ठीक है तो इसे आपको सेटिंग करना है OTP के एक बीच में OTP का ऑप्शन आता है जिसको मैंने स्किप कर दिया तो OTP आपको डालना है और अगर कोई डाउट होता है तो नीचे कोमेंड में दिख सकते हैं मैं आपको बता दूगा अगर कोई पाप्लेम होगा तो तो इसको युज़ करके आप अनलिमिटेट कॉल कर सकते हैं और एक बात कि अगर जब डायल करेंगे कॉल पहले जीरो डालना है उसके बाद ही आप कॉल कर सकते हैं अगर जीरो आगर नहीं डालेंगे तो आपका कॉल नहीं होगा जैसे बहुत वीडियो सभी कॉल कर सकते हैं फ्री में अनलिमिटेट ठीक है चलिए देखते हैं एंडर्वाट फून में आपको केसे करना है जैसे कि यहां पर देख सकते हैं मेरे पहले से ही स्टोल इसे जीओ फोडिये इसको अगर ऑगे तो यहां पर देखिए इसे इंट्रफेस खुला इहां पर इसके बाद अगर सिन्थ यह चीजद कर सकते हैं और इक चीजद देखिए है यह मेरे वाइफवाइब के साथ कनेक्टेट है जू कर मैं अगर मैं इसको मोबाइल डेटा के साथ कनेट करता हूं तब देखी क्या होगा यह अपर देखी उपर में कनेक्टिन आए का ऑप्शन अब देखिए अनेवेल टू कनेट प्लेस चेक यूर इंटरनेट कनेक्शन ऐसा अप्शन आपको दिखाएगा अभी फिर से देखिए अगर मैं इसको आप करके वाइफाई यह उसको एनेबल करता हूं तो फिर से देखिए ग्रीन होके क्नेक्टिट दिखाएगा भी उसदेर अगर आप कॉल करना चाहते है नॉर्मली आपको यह पर जीरो कोई भी मोबाइल में कॉल करेंगे तो पहले क्या करना है आपको जो लैंड नमबर दिया गया था वही लैंड नमबर से आपके इसे बहुए से वीडियो कॉल कर पाएंगे वह हम देखेंगे वही कोई लैंड मुने करके ए एजियो 4g एप यूज करके तो पहले क्या करना आपको इसको को पैन करना है फिट जो नंबर द्यों 26 जो दॉन के उसके बाद क्या करना आपको कॉल करना इसको अगर प्रेस करेंगे तो वीडियो कॉल होने और एक कणके टॉफो हो चलिए ट्री करन mon कि नहीं पेले वीडियो कॉल करते हैं देखे रिंग हो रहा है नमस्कार दिन्यों यह ब्रिंग्स फ्रेश रे अचो इन फॉर्म अफ को विद नाइटीं इससे वीडियो कॉल कर पाएंगे और अगर वोईस कॉल करना चाहते हैं तो सेम नंबर को डायल किजिए और वोईस कॉल करी नंबर को ये और वोईस कॉल कर दोपाः आगर कोल करता हैration ॉक म हुख बय।